हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम एक password बेस्ड circuit breaker बनाने वाले हैं, जिसकी मदद से फ्रेंड्स हम किसी भी इलेक्ट्रिकल लाइन को सिर्फ पासवर्ड की मदद से ऑन या ऑफ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये प्रोजेक्ट मैंने लाइनमैन की सेफ्टी के लिए बनाया है। रिपेयरिंग के समय कोई दूसरा पर्सन लाइट को ऑन या ऑफ ना कर सके, इसके लिए हमने यहाँ पर इसमें पासवर्ड को सेट किया है। फ्रेंड्स, यदि हमको यहाँ पर लाइट को ऑन करना है तो हमको यहाँ पर एक पासवर्ड डालना है वन टू थ्री फोर ए, जिससे फ्रेंड्स लाइट ऑन हो जाएगी। और इसको वापस से ऑफ करने के लिए हमको यहाँ पर एक पासवर्ड डालना है वन टू थ्री फोर सी, जिससे लाइट ऑफ हो जाएगी। फ्रेंड्स, यदि हम यहाँ पर एक रॉन्ग पासवर्ड को डाल देते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर Lcd में हमको रॉन्ग पासवर्ड प्रिंट होकर आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इस प्रोजेक्ट को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले हमको यहाँ पर एक Arduino लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक Lcd लेना है, जिसके साथ हमको एक I2C module को कनेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर I2C module के साथ चार Jumper wires को कनेक्ट कर देना है। ब्लैक को ग्राउंड के साथ, रेड को वीसीसी के साथ, ग्रीन को एचडीए के साथ और ब्लू को एससीएल के साथ कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर I2C module को Arduino के साथ कनेक्ट करना है। इसके लिए हमको ब्लैक Jumper वायर को Arduino के ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर देना है। रेड Jumper वायर को हमको Arduino के वीसीसी पिन के साथ कनेक्ट कर देना है। ग्रीन Jumper वायर को हमको Arduino के ए फोर पिन के साथ कनेक्ट कर देना है और ब्लू Jumper वायर को हमको Arduino के ए फाइव पिन के साथ कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक Keypad matrix लेना है और इसमें टोटल फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आठ पिन है और इन आठ पिन के साथ हमको आठ Jumper wires को कुछ इस प्रकार से कनेक्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको इन Jumper wires का कनेक्शन Arduino के साथ करना है। तो फ्रेंड्स हमको यहाँ पर ब्लू Jumper वायर को डी फोर के साथ कनेक्ट करना है, ग्रीन को डी फाइव के साथ कनेक्ट करना है, येलो को डी सिक्स के साथ कनेक्ट करना है, ऑरेंज को डी सेवन के साथ कनेक्ट करना है, रेड को डी एट के साथ कनेक्ट करना है, ब्राउन को डी नाइन के साथ कनेक्ट करना है, ब्लैक को डी टेन के साथ कनेक्ट करना है, वाइट को डी इलेवन के साथ कनेक्ट करना है। और कुछ इस प्रकार से फ्रेंड्स हमको कीपैड और Arduino के आपस में कनेक्शन कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक रिले मॉड्यूल लेना है और इस रिले मॉड्यूल के साथ हमको तीन Jumper वायर कनेक्ट करना है। ग्रीन को हमको ग्राउंड के साथ कनेक्ट करना है, रेड को हमको वीसीसी के साथ कनेक्ट करना है और ब्लू को हमको इनपुट पिन के साथ कनेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको रिले मॉड्यूल के ग्रीन Jumper वायर का कनेक्शन Arduino के ग्राउंड के साथ कर देना है। रेड Jumper वायर का कनेक्शन हमको Arduino के 5 वोल्ट के साथ कर देना है और ब्लू Jumper वायर का कनेक्शन हमको Arduino की पिन नंबर डी ट्वेल्व के साथ कर देना है।
इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक बल्ब होल्डर लेना है, जिसके ब्लैक वायर को हमको बीच में से कुछ इस प्रकार से कट कर देना है, जिसका कनेक्शन फ्रेंड्स हम आगे रिले मॉड्यूल के साथ करेंगे। तो फ्रेंड्स पहले ब्लैक वायर को हमको रिले मॉड्यूल के कॉमन पिन के साथ कनेक्ट करना है और इसके दूसरे वाले ब्लैक वायर का कनेक्शन हमको रिले मॉड्यूल के नॉर्मली ओपन पिन के साथ कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको Arduino में कोडिंग को अपलोड करना है, जिसके लिए हमको डेटा केबल को Arduino के साथ कनेक्ट कर लेना है और ओटीजी केबल को अपने एंड्रॉयड मोबाइल के साथ कनेक्ट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको प्ले स्टोर से Arduino एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और इसको ओपन कर लेना है। फ्रेंड्स नीचे मैंने कोडिंग की लिंक दी है, सिंपली आपको लिंक पर जाकर कोडिंग को कॉपी करना है और स्क्रीन पर आकर पेस्ट कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको कंपाइल बटन पर क्लिक करना है और इस कोड को कंपाइल कर लेना है और कंपाइल होने के बाद फ्रेंड्स आपको अपलोड बटन पर क्लिक करके इस कोड को Arduino में अपलोड कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक प्लाईवुड लेना है और सभी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स को डबल साइडेड टेप की मदद से या फिर हॉट ग्लू की मदद से कुछ इस प्रकार से फिक्स कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक 5 वोल्ट 1 एम्पियर का अडाप्टर लेना है और इसका कनेक्शन हमको Arduino के साथ कर देना है। तो फ्रेंड्स अब हमारा प्रोजेक्ट बनकर रेडी हो चुका है। अब मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूँ। तो यदि फ्रेंड्स हम यहाँ पर लाइट को ऑन करना चाहते हैं तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमको यहाँ पर एक password एंटर करना है। तो जैसा कि फ्रेंड्स हमको मालूम है इसका password है वन टू थ्री फोर ए, जिससे लाइट ऑन होती है। सेम इसी प्रकार से लाइट को ऑफ करने के लिए हमको यहाँ पर password डालना है वन टू थ्री फोर सी, जिससे लाइट ऑफ होती है। फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।